नमस्कार साथियों, law order and civil rights YouTube channel में आपका स्वागत है। साथियों, यदि आप UGC NET की तैयारी कर रहे हैं, आप यूपीएससी यानी कि आईएएस आईपीएस बनने की तैयारी कर रहे हैं, या किसी भी राज्य के पब्लिक सर्विस कमीशन में डिप्टी कलेक्टर बनने के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हो या मेंस एग्ज़ाम हो या इंटरव्यू हो या फिर विभिन्न परीक्षाओं के लिए, चाहे वो चपरासी की नौकरी दे रहा हो या बैंक पीओ का एग्ज़ाम दे रहे हो या एसएससी एग्ज़ाम दे रहे हो या शिक्षाकर्मी या टेट का एग्ज़ाम दे रहे हो, सभी परीक्षाओं के लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी है। मैं ऐसा मानता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके जो भी शंकाएं हैं वो शंकाएं दूर हो जाएगा। और हम आपको एक उपाय बता रहे हैं कि इस तरह से आप जो है नोट्स बनाते जाइए। हम नोट्स कैसे बनाना है और इसी प्रकार से एक पेज में एक नोट्स आपको तैयार करना है, यानी कि मैंने जो है नोट्स का ही एक भाग को जो है यहाँ पर वीडियो के माध्यम से आपके लिए प्रस्तुत कर रहा हूँ। और आप नोट्स के रूप में एक कॉपी एक कॉपी बना लीजिए, जिसको पॉलिटी के नाम से जानते हैं या संविधान के नाम से जानते हैं या किसी अन्य स्वरूप में आप इसको जो है नोट करते जाइए। आप मेरे लिए, मेरे वीडियो के लिए एक कॉपी बनाइए जो law order and civil rights YouTube channel के नाम से होगा, जिसमें से जो भी चीज़ें आपके लिए महत्वपूर्ण हम नोट्स के रूप में आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे, उसको आप नोट करते जाइए। आइए देखते हैं संविधान के महत्वपूर्ण कालखंड। सबसे पहली बात, सबसे पहली चीज़ें जो क्वेश्चन पूछा जाता है 1934 का पूछा जाता है। 1934 में एम एन राय ने एक संविधान सभा के लिए विचार रखा था। सबसे पहली बात जो विचार रखा गया था, जो महत्वपूर्ण विचार था, जिनको जिनके माध्यम से एडॉप्ट किया गया, संविधान संविधान सभा के लिए विचार किया गया, वो थे एम एन राय साहब। और 1934 में उन्होंने इस विचार को रखा। अब उसके पहले के इतिहास को थोड़ा सा देख लें। अठारह सौ पंचानवे में पहली बार बाल गंगाधर तिलक ने स्वराज विधेयक के माध्यम से संविधान की मांग की। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो इतिहास में प्रश्न पूछा जाता है, लोक प्रशासन में प्रश्न पूछा जाता है, पॉलिटिकल साइंस में प्रश्न पूछा जाता है, या आपके लॉ में भी ये प्रश्न पूछा जाता है। यूपीएससी, पीएससी, एसएससी सभी में ये अठारह सौ पंचानवे वाला प्रश्न पूछा जाता है। 1916 होम रूल आंदोलन के द्वारा बाल गंगाधर तिलक ने भारत को ब्रिटिश राज में एक डोमिनियन का दर्जा दिए जाने की मांग की। यानी कि यहाँ पर स्वतंत्रता का एक माध्यम था डोमिनियन का दर्जा, इसलिए उन्होंने इस मांग को रखा।
1922 में महात्मा गांधी ने हरिजन नामक पत्रिका के संपादकीय में भारत में एक लिखित संविधान बननी चाहिए, ये मांग किए। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में 1928 में पंडित मोतीलाल नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत करते हुए संविधान संविधान बनाने की मांग की। यानी कि आपको ये क्रम भी पूछा जा सकता है, इसलिए ये आपके महात्मा गांधी वाला विवरण और पंडित मोतीलाल नेहरू वाला नेहरू रिपोर्ट नेहरू रिपोर्ट के बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है। उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर अधिवेशन में संविधान की मांग की। 1936 में फैजलपुर सम्मेलन में भी यही मांग रखे गए। यहाँ पर 1942 एक टर्निंग पॉइंट आता है, चूँकि 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को द्वितीय विश्व युद्ध की घोषणा हो जाता है, जिससे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के नेतृत्व में जो मित्रवत देश थे, मित्र मंडली जो देश थे, ध्रुवीय देशों के साथ में युद्ध की घोषणा कर देते हैं। जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री को पैसे और सेना दोनों की ज़रूरत पड़ता है। साथ ही साथ जापान ने आपका जो है सिंगापुर में कब्जा कर लेता है, युद्ध छेड़ देता है, जो भारत के लिए बहुत ही खतरा था। इसलिए भारतीयों के लिए भी साथ साथ ब्रिटिश प्रधानमंत्री के लिए ये चिंता का विषय था। जिसके बाद अगस्त प्रस्ताव आता है आठ, आठ अगस्त का, फिर क्रिप्स मिशन योजना होता है। उसके बाद जो है योजना आयोग 1946 में भारत आते हैं और संविधान सभा का निर्माण होता है, गठन होता है। उसके बाद ही संविधान बनता है। संविधान सभा के लिए सबसे पहले अप्रत्यक्ष प्रणाली से जिस प्रकार से अभी वर्तमान में राज्यसभा का निर्वाचन किया जाता है, उसी रीति से जो भारत में विभिन्न राज्यों में विभिन्न जो 11 राज्य थे, 11 राज्यों के जो विधानसभा थे, वहीं से निर्वाचित होकर जो संविधान सभा में संविधानविद लोगों ने वहाँ पर विराजमान हुए और वहीं से संविधान बनकर तैयार हुआ। साथियों, मुझे पूरा विश्वास है कि ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करें। लाइक करने से समझ आता है कि आपको जो है अगली बार का कोई वीडियो चाहिए इस तरह का। साथियों, जो CGPSC या mppsc की तैयारी कर रहे हैं, ऐसे ही इस नोट को जो है आप नोटिंग करते जाइए, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें। और आप हमारे पहली बार इस चैनल में आए हैं और वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद ही आप जो है यूट्यूब को छोड़ें। Thank you.